मित्रों, कविता मंजरी कारिक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत है। कारिक्रम के इस श्रिंखला में हम आपके लिए लाए हैं हिंदी के प्रमुख छायावादी कवियों की कुछ महत्पूर्ण रचनाए। इस क्रम में आये सुनते हैं महादेवी वर्माजी की रितु संगहार से संकलित कविता वसंत। सूर्य उत्तर मुखु हुआ, दक्षन दिशा को छोड़, अरोन सार्थी ने तभी, ली अश्व वलगा मोड। दूर कर हिम प्रात का, करशीत का अवसान, दीप्त करे मलयागिरी, रवी ने किया प्रस्थान। प्रथम फले सुमन फिरिये, कौपले सुकुमार, फिर विपिन में छा गया, अलिवरिंद का गुंजार। प्रकट पंचम में पिकी का, तब हुआ उल्लास, शनैह वनभू में किया, रितुराज ने पदन्यास। भ्रमर दल अंजन रचित, पत्रा वली का जाल, तिलक सुमनो का लगाया, तिलक अपने भाल। बाल रवी रक्तिम सुकोमल, ले रसाल प्रवाल, मादवी श्री ने किये, मानो अधर निजलाल। रितु चक्र में महादेवी वर्मा को वसंत और पावस रितुएं अधिक प्रिये हैं। साधना पत पर बढ़ते साधक की आँखों में, पावस की आर्द्रता आंसु बनकर खुलती और वसंत होठों पर मुस्कान बनकर उतरती है। कविता में महादेवी वर्मा ने सूर्य के उदित होने और उसका चारों और चक्र लगाने से लेकर प्रकृती पर पढ़ने वाले अनेक प्रभावों को दर्शाया है। जैसे जैसे सूर्य विभिन दिशाओं को प्रभावित करता तो वातावरण में भी उसी प्रकार के परिवर्तन होते रहते हैं। इसी भाव की है ये कविता वसंत। हम सभी वसंत रितू के महत्व को जानते हैं। तो क्यों न हम भी वसंत रितू पर कोई नई कविता का निर्मान करें। कि में जानते हैं। कि मैं भी वसंत रितू प्रभावित करता दो वसंत का वसंत। प्रभावर प्रभावर में भी वसंत रितूपर रहते हैं। झाल झाल